कि आज से जो हम सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं वो statistics पे बेस्ड होगी। आपको बिल्कुल ज़ीरो से statistics को सिखाया जाएगा। अगर आपको statistics ज़रा भी नहीं आती लेकिन आपके कुछ बेसिक्स हैं in side of kind of mathematics, आपने स्कूल में मैथमेटिक्स पढ़ी होगी या आपने कभी-कभी statistics भी पढ़ी होगी, या आप रिसर्च कर रहे हैं लेकिन आपको पता नहीं चलता कि data analysis कैसे करना है, या आप data science के फील्ड में आ रहे हैं लेकिन आपको ये नहीं पता कि statistics किस तरीके से रोल अदा करती है, या आपने मेरे साथ ये छः माह वाला कोर्स किया हुआ है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो ये पूरे का पूरा कोर्स जो अगले पंद्रह दिन के अंदर आपके सामने आएगा in in a kind of playlist on YouTube, या आप एक कोर्स की बात कर सकते हैं। तो इसके अंदर हम statistics को बिल्कुल ज़ीरो से देखने वाले हैं। Statistics होती क्या है, कब इसका यूटिलाइज करना हमने स्टार्ट किया और कौन-कौन सी चीज़ें इसके अंदर इन्वॉल्व हैं, पहले हम उसको देखते हैं, ठीक है। और इस पूरे कोर्स का जो कंटेंट है वो भी आपके सामने मैं साथ में शेयर करता हूँ। अ, पहली चीज़ ये है कि आप मुझे बताएं कि दिन में कितनी दफ़ा आप चीज़ों को गिनते हैं, या इस वक्त आपकी पॉकेट में कितने पैसे हैं, या आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अब आपके इर्द गिर्द कितने लोग हैं, ठीक है। तो आप कुछ काउंट करेंगे, या आप पैसे निकाल के गिनेंगे कि मेरे पास इतने पैसे हैं, या अगर मैं आपसे आपकी हाइट पूछता हूँ तो आप मुझे अपनी हाइट बताएंगे, या अगर मैं आपसे आपका वेट पूछता हूँ तो आप क्या करेंगे, अपना वेट बताएंगे, ठीक है। आप सुबह को उठते हैं और आप देखते हैं कि आज कौन सी डेट जा रही है, तारीख क्या है आज, तो वो एक नंबर है आपके पास। तो इसका मतलब ये है कि हमारा दिन पूरे का पूरा नंबर्स में घिरा हुआ होता है। नंबर्स में घिरने का मुराद ये है कि हम रोज़ाना की बेस पे, मैं लाखों दफ़ा तो नहीं बोलूँगा लेकिन सैकड़ों दफ़ा हम सोचते नंबर्स में हैं, या हम कोई इमेज जो अपने माइंड में बना रहे होते हैं उसमें नंबर ज़रूर इन्वॉल्व होता है। मिसाल मैं आपको देता हूँ, आप स्टार्ट करते हैं अपने दिन का, सुबह को उठते हैं, तहज्जुद या फजर की नमाज़ अदा करते हैं, वहाँ पे रकत होती है, ठीक है। कितनी रकात आप अदा करते हैं, it comes with the number. आप दुआ करते हुए कुछ ना कुछ नंबर्स का यूज़ करते हैं। आप अपने दिन का आगाज़ करते हैं, आप अपनी पैंट या कोई भी जीन्स या शर्ट को प्रेस करते हैं तो आपको पता होता है कि इस्त्री को या प्रेस को या आयरन को हमने कितने नंबर पे रखना है। इसके अलावा आपको पता होता है, घर वाले आपसे पूछते हैं कितने पराठे खाने हैं, आप कहते हैं एक या दो, वो भी एक नंबर है। या आपके घर वालों को इतना अंदाज़ा हो गया कि ये रोज़ाना की बेस पे एक या डेढ़ पराठा खाता है या खाती है, उसकी बेस पे वो बना देते हैं। या अगर आपने ख़ुद से कोई नाश्ता करना हो तो आप नंबर्स में सोचते हैं। ये numbers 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 हैं क्या, और ये नंबर्स कहाँ पे यूटिलाइज होते हैं? बेसिकली जब आपके पास काफ़ी ज़्यादा नंबर्स आ जाते हैं ना, तो आप उनकी ऑन एन एवरेज चीज़ों को देखना स्टार्ट कर देते हैं, यानी कि औसतन। अब मैं आपसे पूछता हूँ कि आपकी हाइट कितनी है, ज़रा चैट में बताएंगे आप। आप में से काफ़ी लोगों की हाइट होगी five feet five inches, five feet four inches, five feet eight inches, five feet ten inches, किसी की छः फीट होगी, किसी की सात फीट होगी, it depend, सात फीट बहुत कम है लेकिन होगी। अब मैं आपसे पूछता हूँ अपने घर की सभी की हाइट अपने पास याद कर लें।
मतलब आपके घर में बच्चे भी होंगे, बड़े भी होंगे, जवान भी होंगे, तो उनकी हाइट आपको पता होगी, ठीक है। अब मैं अगर से आपसे पूछूं कि आपके एरिया या आपकी कॉलोनी के अंदर या आपके मोहल्ले के अंदर जितने भी लोग हैं उनकी एवरेज हाइट क्या है, और अक्सर आपके माइंड में आ रहा होगा कि एक बंदे का नाम लंबू ज़रूर होता है वो, या एक छोटे भाई का नाम, या जो बिल्कुल जिससे बेचारे का कद छोटा रह जाता उसको हम छोटा बोलते हैं। लंबे वाले तो चलो अपने आप को प्राउड फील करते हैं कि हमारा कद लंबा है, लेकिन उन छोटे वालों के साथ क्या कसूर है, ठीक है। सो होता क्या है कि जब आप ऑन एन एवरेज देखते हैं तो फट आपके माइंड में आता है सभी की एवरेज हाइट है, वो उसका कद छोटा है। वो जो एवरेज हमारे दिमाग में घुसी हुई है ना, ये statistics ही है। आप सोचते जिस तरीके से हैं, ये बेसिकली नंबर्स को कन्फाइन करके एक पॉइंट में लेके आना, ये statistics है। इसकी मिसाल मैं एक आपको और देता हूँ। क्रिकेट का मैच पिछले दिनों चला है, India, Pakistan, Bangladesh, there are many teams. अब आप मुझे बता सकते हैं कि जितनी भी टीम्स हैं उनमें से सबसे लंबा खिलाड़ी कौन है? चले पाकिस्तान की टीम से ले लेते हैं। फट से आपकी नज़र जाएगी किस पे, इस वक्त जो खेला था, बिल्कुल शाहीन अफरीदी, ठीक है। इसी तरीके से मैं साउथ अफ्रीका का पूछता हूँ, आपको हो सकता है जेंसन का नाम याद हो। या मैं आपसे अब पूछता हूँ कि आपको बाकियों की हाइट क्यों नहीं नज़र आई, शाहीन की क्यों नज़र आई? क्यों? क्योंकि वो बिल्कुल साइड पे डिफरेंट वे में हमें नज़र आ रही थी। इसी तरीके से मैं आपसे पूछता हूँ कि कौन सी ऐसी टीम है जिनका कद सबसे लंबा है, यानी कि ऑन एन एवरेज उनकी हाइट लंबी है और वो अच्छे से जने हुए हैं, मतलब जने चंगे पहलवान ने, ठीक है। सो आपको पता होगा कि वो कौन सी टीम है। Most of the time people say कि यार ये हो सकता है जो ऑस्ट्रेलिया जो वर्ल्ड कप लेके गए हैं वो वाली टीम हो सकती है। सो इमेजिन जब आपके दिमाग में ये सब कुछ चल रहा है, ये अनइंटेंशनली जो चीज़ें हो रही हैं ये आपकी ऑब्जर्वेशन की बेस पे हो रही हैं, ठीक है। और वो जो आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, वो जो आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, इसको अगर आप लिखना स्टार्ट कर दें एक पॉइंट पे या एक पेपर पे या आप, आप किसी स्प्रेडशीट में लिखना स्टार्ट कर दें, ये एक डेटा बन जाता है, ठीक है। और इसी वजह से हमें जो चीज़ें हम आंखों से ऑब्जर्व करते हैं, जो हमारे दिमाग में किसी चीज़ का एनालिसिस बना हुआ है, उसको प्रेजेंट करने के लिए जो हम काम करते हैं वो बेसिकली हम उस एक ऑब्जर्वेशन को लिखते हैं किसी पेज पे, वहीं से हमारी statistics स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। अब उस चीज़ को लिखना कैसे है? फॉर एग्जांपल मैंने आपसे हाइट पूछी, आप में से काफ़ी लोग जो हैं वो फीट और इंचेस में बताएंगे। आप में से काफ़ी लोग हैं जो कहेंगे मेरी 170 सेंटीमीटर है। आप में से काफ़ी लोग हैं जो अपनी हाइट को मतलब ऐसे बताएंगे कि वो दरवाजे तक मेरी हाइट जाती है, मतलब समथिंग लाइक that, ठीक है। यहाँ पे मैं एक मिसाल देता हूँ, आप अपनी दादी अम्मा से पूछें ना कि दादी अम्मा आपको पता है कि अब्बा जान या दादा अब्बू की भी डेट ऑफ बर्थ क्या थी, तो वो अक्सर औकात कहती ਪੁੱਤ ਤਰੀਕ ਤੇ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਆ ਪਰ ਉਦੋਂ ਲੀਮੂ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਆਏ ਸੀ ਜਾਂ ਸਿਆਲ ਦਾ ਦਿਨ, ਸਿਆਲ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਸੀ। सो वो एक अंदाज़ा उनके दिमाग में बसा होता है। वो अंदाज़ा क्या है वो हम देखेंगे। फिर अगर आप कहीं पे सफ़र करने जा रहे हैं, ठीक है, सो आप किसी से पूछते हैं यार फैसलाबाद से लाहौर जाना है हमने, कितना किराया होगा? वो आपको कहता है कि यार मैं तो सौ डेढ़ सौ दे के गया था, लेकिन हो सकता है कि अब जो किराया वो बढ़ गया है तो हो सकता है चार सौ हो, पाँच सौ हो या छः सौ, चार सौ से छः सौ की रेंज है। ये जो रेंज उसने आपको बताई है ये भी statistics है। आपको तीन वैल्यूज़ जो उसने दी हैं मिनिमम से मैक्सिमम, ये भी statistics है। वो जो शाहीन अफरीदी सबसे अलहदा नज़र आ रहा है आपको, ये भी एक statistics है। फिर अगर आपको दुनिया के अंदर कलर्स देखने बैठ जाएं और उस डेटा को नोट करते हैं, ये भी statistics है। So there are many things in statistics जिनको हम रियलाइज़ किए बिना एनालाइज जब करने बैठते हैं तब हमें पता चलता है कि हम तो असल में नंबर्स और statistics के साथ घिरे हुए हैं। अब इस लेक्चर के अंदर, जो इस सीरीज़ के अंदर आप statistics के बेसिक कॉन्सेप्ट्स देखेंगे, इंशाल्लाह आपको और भी क्लियर हो जाएगा कि फिर हमारा इसके साथ क्या लिंक हुआ, हमने क्यों सीखनी है statistics और statistics है किसके लिए। यहीं पे मैं एक पॉइंट आपको बता दूं, तो अगर आप data science, artificialintelligence, machine learning, AI जिसको हम बोलते हैं artificialintelligence को, साथ में data analysis अपने थीसिस के लिए भी करना चाहते हैं, this series is for you, this course on statistics is for you. ये जितना भी आपको पढ़ाया जाएगा ज़ीरो से अखीर तक, आखिर तक, अखीर तक, आपके अखीर तक, मेरा जो होगा वो कोर्स का आखिर होगा, उसके अंदर आपको statistics में मास्टर बनाया जाएगा इंशाल्लाह, ठीक है। सो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब मुझे बताएं, ये जितनी चीज़ें मैंने आपसे पूछी हैं या मैंने आपको बताई हैं, इनके अलावा आपके दिमाग में कौन-कौन सी एग्जाम्पल्स हैं जो statistics के अंदर काउंट होती हैं? Let's see, write down in the comments.